ओवरनाइट सोक करने के बाद ना ये सफ़ेद मटर कुछ इस तरह का हो गया है। अब हम इस पानी को निकाल देंगे और इसको मटर को कुकर में डालेंगे। ये देखिए, हमने पानी इसका चेंज कर दिया है मटर का, सफ़ेद मटर का। इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे नमक और कुछ नहीं डालेंगे और इसको मिला के कुकर को बंद कर देंगे। तीन से चार विसल आने देंगे। और ये देखिए, चार सीटी लगने के बाद कुकर अपने आप ठंडा हो गया और ये इस तरह से हमारे चने जो हैं वो बन गए हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हैं। मैंने भी हाथ लगा के देखा है, एकदम सॉफ्ट चना है। मैं एक ही हाथ से वीडियो बना रही हूँ तो आपको ये यहाँ से दिखाती हूँ, बहुत ही सॉफ्ट ये हो गए हैं, है ना, मैश हो गए हैं। पानी भी आपको इतना डालना है कि बस ये आधा इंच ही ऊपर रहे, आधा पौन इंच, तो अच्छे से ये सोक हो जाते हैं। तो अब हमने ये बॉयल जो मटर है सफ़ेद वाला वो ले लिया है और बस कुछ नहीं करना है, बिना तेल के हम इसको बना रहे हैं। हम इसमें ये एक से डेढ़ कटा हुआ प्याज डाल देंगे, टमाटर है, एक हरी मिर्च है, आप हरी मिर्च अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक टमाटर हमने ले लिया है, हरा धनिया है, हरा धनिया भी आप अपनी मर्जी से कम ज़्यादा कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा हरा धनिया इसमें अच्छा लगता है। इमली का थोड़ा सा पानी है, हमने इमली को भिगो के थोड़ा पानी बना लिया है, जैसे स्ट्रीट वाले बनाते हैं ना, तो उसमें यही सब डालते हैं, इमली का पानी, हरी चटनी। ये तीखी वाली हरी चटनी मैंने बनाई है, बहुत बार आपको बनाकर दिखाई है, वीडियो में डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगी। चटपटी चटनी डालने से ही इसका टेस्ट अच्छा सा आता है। और ये लिए हैं हमने सारे मसाले। देखिए, मैंने एक चम्मच काला नमक लिया है, एक चम्मच धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर लिया है, एक चम्मच जीरा पाउडर लिया है, चाट मसाला है एक चम्मच और दो पिंच काली मिर्ची पाउडर है। इन सभी मसालों को हम इसमें डाल देंगे। है ना आसान रेसिपी? आप सब चीज निकाल के रख लीजिए और बस मिला दीजिए, मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद भी ना आप टेस्ट करके देख लीजिए, इसमें ऐसा कुछ फिक्स नहीं है, जो आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको कम लगता है आप ऐड कर दीजिए। तो ये जो है ना, बिना तेल की मटर वाली चाट कुलचे के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए, आप ऐसे ही खा लीजिए। बनकर तैयार है। इसकी करते हैं प्लेटिंग। और ये देखिए हमारी यमी सी मटर की चाट, कुलचे के साथ खाने वाले मटर बनकर बिल्कुल तैयार हैं। बहुत यमी हैं, बिना ऑयल के हैं। ज़रूर बनाइए, ट्राई कीजिए। Thank you so much for watching my recipe.